Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE जहां मैं बात करती हूँ UAE और ट्रावल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की तो दोस्तों कल इंस्टाग्राम के उपर किसी का मेसेज आया कि मैं आपने एक वीडियो में बताया है कि UAE का वर्क वीजा जो होता है वो बिलकुल फ्री होता है लेकिन ऐसा तो नहीं है तो मैंने सोचा आप सबको क्लारिफिकेशन देने की बहुत जादा ज़रुरत है क्योंकि बहुत लोग कन्फ्यूज रहते हैं इस मामले में आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंट तक के देखेगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके तो दोस्तों UAE का जो वर्क वीजा होता है वो हम खुझ से अप्लाई नहीं कर सकते हैं आप खुझ से UAE का वर्क वीजा लीजिए ऐसा नहीं होता है UAE में जो भी licensed companies होती है UAE के अंदर वो ही आपको sponsor करके वर्क वीजा देती है और भी बहुत सारे वीजा है जिसमें आप आकर freelance वीजा हो गया पार्टनर वीजा हो गया ये सब वीजा जो है वो आप खुझ लेकर UAE के अंदर आके काम कर सकते हैं या business कर सकते हैं वो आपके उ तो वो जो वीजा होता है उसके लिए आपको अलग से pay करने की कोई भी ज़रत नहीं होती है company ने अगर आपको hire किया है आपने interview दिया आपको offer letter देती है contract हो जाता है उसके बाद वीजा का जो process है वो पूरा company ही करती है आपको एक भी पैसा अपना खर्च करने का ज़रत नही पड़ता है चाहे वो medical के लिए हो fingerprint के लिए हो Emirates ID के लिए हो बाकी जो other process है पूरा वीजा approval से लेके आपके Emirates ID आने तक का जो process है वो पूरा company ही करवाती है आपको पैसा देनी की ज़रत नहीं पड़ती है यहाँ पे long confused इसलिए होते मैं reason आपको बताती हूं कि आप किसी agent के through अपनी job लगवाते हैं आप direct अपनी job नहीं लगवाते हैं अगर आप direct अपनी job लगवाते हैं तो यह visa जो होता है वो पूरा पूरा company का घर्चा होता है आपको free में ही visa मिलता है बोल सकते company आपको free visa देती है medical insurance देती है लेकिन अगर आप किसी agent के जरिए अगर आप job लेते है especially आप यह जो agents है वो आपके home country में बैठे हैं और आपको बोलते हैं कि काम का visa दिला देंगे दिला देंगे तो obviously वो लोग आपसे पैसा charge करेंगे ही ठीक है इसमें company भी उनसे पैसा charge करती है उनका भी खर्चा होता है वो लोग आपको job जुगार करके देते हैं तो सारी ची दे रहे हैं वो agent का charge दे रहे हैं और आपको जो agent direct work visa दिला रहा है जौब दिला रहा है यह उसका charge दे रहे हैं तो दोनों चीज़ें बिल्कुल अलग हैं दोनों चीजों में बिल्कुल भी confused होने की कोई भी ज़रुरत नहीं है I hope कि आप सबको clear हो गई होंगी चीजे मिलते next वीडियो में नहीं update के साथ तब तक के लिए गुट बैन टेक क्यार